इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सालाह لे। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Duokine DSR Capsule is a prescription medicine used to treat gastroesophageal reflux disease यानि की acid reflux and peptic ulcer disease by relieving the symptoms of acidity such as indigestion, heartburn, stomach pain और irritation. Duokine DSR Capsule also neutralizes the acid in the stomach and promotes easy passage of gas to reduce stomach discomfort. इसे डॉक्टर द्वारा बताए गए dose और समय तक खाने के बिना लिया जाता है. Dose आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी. डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें. अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. अपनी health care team को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं. क्यूंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं. इसके सबसे आम दुश प्रभाव डायरिया यानि की डस्थ, पेट में दर्ध, पेट फूलना, यानि की गैस बनना, मूह में सूखापन और सिर दर्ध हैं. इन में से अधिकान शस्थाई होते हैं, और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं. अगर आप इन में से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं, तो अपने डॉक्टर से बात करें. इस दवा से आपको चक्कर या नींद आ सकती है. इसलिए, जब तक आप यह न जान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है. तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें मानसिक फोकस की आवशक्ता होती है. यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्यूंकि इस से आपको अधिक नींद आ सकती है. जीवन शेली में बदलाव जैसे ठंडा दूद पीना और गर्म चाए, कॉफी, मसालेदार भोजन या चॉकलिट से परहेज करना आपको बहतर परिनाम प्राप्त करने में मदद कर सकता है. अगर आप किड्नी या लिवर की बीमारी से पीडित हैं, तो इस दवा का सेवन शुरू करने से पहले डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है. अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारन की योजना बना रही हैं, या स्तनपान करवा रही हैं, तो भी आपको अपने ड इकोन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद.